जैजिनें दोस्तों, वेल्कम एक टो माई चनल पॉजिटिविटी विद रिखा तो कैसे है मेरे सभी दोस्त, I'm sure आप सब बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों, आशा और निराशा, एक ही सिक्के के दो पहलू है आशा, जो सुनते ही हमारा मन खिल उड़ता है उमीदों की खुशियां भर जाती है हमारे दिल के अंदर ऐसा लगता है मानों चारों तरफ फूल खिल गए हों अलग-अलग रंगों के क्योंकि आशा हमारे जीवन में एक नया संचार करती है प्रेम और आनन से भर जाता है हमारा जीवन जैसे कहते हैं किसी डूपते हुए को तिमके का सहारा होता है ऐसे ही आशा का हमारे जीवन पे बहुत गहरा असर पड़ता है मान लिजिए कोई ग्लास आधा भरा हुआ है यदि हम आशा की दृष्टी से देखेंगे तो वो हमें आधा भरा हुआ दिखाई देगा परन्तु यदि हम उसे निराशा की दृष्टी से देखेंगे तो वह ग्लास हमें आधा खाली नजर आएगा तो बात आती है दृष्टी कौन की आशावन व्यक्ती छोटी से छोटी चीज में भी खुशियां ही डूनता है आशा का देख जलाए रखता है चाहे कितनी भी मुश्किले उसके जीवन में आए परन्तु वह अपनी आशा को कभी नहीं छोड़ता वही दूसरी और निराशा जिसके नाम से ही एक अजीब सी फीलिंग आती है चेहरा उदास हो जाता है हमारा जीवन दुखों से भर जाता है ऐसा लगता है कि ये निराशा हमारी जीवन में जहर भोल देगी अच्छी वस्तू भी होती है तो भी हम उसका केवल नेगेटिव पहलू ही देख पाते हैं यदि हमारी जीवन में हम निराशा को बैठा लेंगे तो कोई भी विक्ति हमसे बात नहीं करना चाहेगा हमारा वैवार, हमारा निराशा भरा हुआ वैवार किसी को पसंद नहीं आएगा क्योंकि खुशियों में, उम्बीदों में हर कोई साथ होता है लेकिन दुखों में और निराशा में अपने सिवा कोई नजर नहीं आता बेशक जीवन के हर मोड पर, हर पल में कोई ना कोई निराशा भरी बात हमारे साथ होती रहती है पर फिर भी हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम उस परिस्तिती को और उस सिच्वेशन को और उस कठिनाई को उमीद भरी नजरों से, आशा भरी नजरों से देखें और सोचें और फिर उसका समधान ढूने निराशा हमें जीते जी मार डालती है फिर सूरज कितना भी तेज क्यों न हो, उसके किरनों में कितने ही तपन क्यों न हो परन्तु क्या वो एक समुद्र को सुखा सकती है? नहीं न? तो ऐसे ही दोस्तों, आशा की एक भी किरन यदि हमारे अंदर है तो हमारी सारी निराशा चूप मंतर हो जाती है निराशा से दूर रहना है और आशा को अपने पास रखना है और साथ में स्माइल करना है, स्वर्थ रहना है, मत रहना है तो दोस्तों मिलती हो नेक्स वीडियो में तिल दैन बाई बाई गाईज, सी यू सून